Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज की वीडियो में हम बात करेंगे test series 21 के बारे में, ठीक है। इससे पहले जो है हम 20 सीरीज़ डिस्कस कर चुके हैं। I hope आपने सारी की सारी सीरीज़ अच्छे से देखी होंगी, नहीं देखी तो प्लेलिस्ट जब में जाके जो है इन सीरीज़ को अच्छे से चेकआउट कर लो, ताकि जो है आपको बाद में ऐसा ना लगे एक साथ बहुत सारी ना हो, ठीक है। अभी लास्ट टाइम है, जितना ज़्यादा क्वेश्चंस करोगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, आप लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि एग्जाम जो है वो आपका दो तारीख को है, तो उससे पहले जो है अपनी अच्छी खासी तैयारी कर लो भाई, ठीक है। हाँ जी, आज की क्लास में भी जो है आपके दस क्वेश्चन हैं, जैसा कि मैं कहती हूँ लास्ट क्लास में भी दस थे, इसमें भी दस हैं। नेक्स्ट क्लास में हम ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, ठीक है। और अभी तक अगर आपने, अगर आपकी ये पहली क्लास है तो अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो भाई टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो, ठीक है। हाँ जी, क्वेश्चन देखो, a processing unit that coordinates network and data communication is known as. ऐसी प्रोसेसिंग यूनिट जो कोऑर्डिनेट करे नेटवर्क और डेटा कम्युनिकेशन को, उसको आप क्या कहोगे? कंट्रोल यूनिट कहोगे, सीपीयू कहोगे? सीपीयू क्या होता है भाई? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, और ये आपका क्या होता है? ब्रेन होता है कंप्यूटर का। सीपीयू के तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, कौन कौन से होते हैं कोई कमेंट करके बताएगा? सीपीयू के तीन मेन कंपोनेंट होते हैं, एक तो होता है सीपीयू, सॉरी एक होता है सीयू कंट्रोल यूनिट, एक होता है एएलयू अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, और एक होता है आपका रजिस्टर, या फिर आप उसको बोल सकते हो मेमोरी यूनिट, ठीक है। तो ये तीन मेन कंपोनेंट होते हैं आपके सीपीयू के। फिर आगे आपका कम्युनिकेशन प्रोसेसर, फिर आगे आपका डेटा कोऑर्डिनेटर, और लास्ट है आपका नन ऑफ the above. तो आपका यहाँ पर आंसर होगा भाई सी, सी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। ट्वेल्थ क्वेश्चन देखो, two or more computer connected to each, मतलब सेकंड क्वेश्चन भाई, two or more computer, numbering पे मत जाना, ठीक है, अपना दस में से ही मार्किंग करना। Two or more computer connecting to other for sharing information, बोल रहा है कि जब दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर को आप कनेक्ट करवाते हो इन्फॉर्मेशन को शेयर करने के लिए, तो आप उसको क्या कहोगे? नेटवर्क कहोगे, राउटर कहोगे, सर्वर कहोगे, टनल कहोगे या पाइपलाइन कहोगे? तो इस टाइप का आप कहोगे नेटवर्क, तो ए ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। थर्टीन क्वेश्चन देखो, if a computer provide database services, जब आपका कंप्यूटर जो है वो प्रोवाइड करता है database services to other, then it will be known as, क्या कहोगे उसको? Web server, application server, database server, FTP server या नन ऑफ the above, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा भाई सी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, डेटाबेस सर्वर। फोर्टीन क्वेश्चन देखो, technology use to provide internet by transmitting data over wires of telephone network is, मतलब वो टेक्नोलॉजी जो आप यूज़ करो provide internet by transmitting data over wire of telephone network is transmitter, diode, H H L, D S L या नन ऑफ these है, ठीक है। तो क्या होगा, कौन सी वायर यूज़ करोगे भाई? डी एस एल, तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। फिफ्टीन क्वेश्चन देखो, डॉक्यूमेंट, मतलब डॉक्यूमेंट जो है, मूवीज़ है, इमेज है, फोटोग्राफ्स है, उनको जब आप स्टोर करवाते हो ना, कौन सी एप्लीकेशन, कौन सा, कहाँ पर स्टोर करवाओगे? एप्लीकेशन सर्वर पर, वेब सर्वर पर, प्रिंट सर्वर पर, फाइल सर्वर पर या नन ऑफ these, ठीक है। तो इनको आप कहाँ पर स्टोर करवाओगे भाई? इन सारी चीज़ों को आप स्टोर करवाते हो फाइल सर्वर पर, तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। सिक्सटीन क्वेश्चन देखो, रैम जो होती है, RAM consist of which of the following. RAM जो है वो किससे मिलकर बनी बनी होती है? कंडक्टर से, सेमी कंडक्टर से, वैक्यूम ट्यूब से, ट्रांजिस्टर से या नन ऑफ दिस से, ठीक है। देखो वैक्यूम ट्यूब जो थी वो आपकी फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में यूज़ हुई थी और ट्रांजिस्टर जो थे वो आपकी सेकंड जनरेशन कंप्यूटर में यूज़ हुए थे, ठीक, ठीक है। और इंटीग्रेटेड सर्किट थी वो आपके थर्ड में और माइक्रो प्रोसेसर जो थे वो आपके फोर्थ में। बार बार इसलिए बताती हूँ ताकि ये चीज़ आपको टिप्स पे याद हो जाए और आप इन चीज़ों को कभी भी ना भूल पाओ, क्योंकि एक चीज़ को आप बार बार सुनते हो, पढ़ते हो तो वो चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाती है, ठीक है। कई बार हम वैसे पढ़ते हैं, अगर वैसे पढ़ोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, लेकिन बार बार उसी चीज़ को सुनोगे तो कभी जो है गलत होने के चांसेस होंगे ही नहीं। तो रैम जो है वो सेमीकंडक्टर जो है कंसिस्ट करती है, तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। सेवनटीन को क्वेश्चन देखो, who is the father of internet. Internet का फादर कौन था भाई? चार्ल्स बेबेज था, विंट सर्फ था, डेनिस रिची था, मार्टिन कॉर्पर था या नन ऑफ these था। चार्ल्स बेबेज जो थे वो किसके फादर थे भाई? कंप्यूटर के। चार्ल्स बेबेज किसके फादर थे? कंप्यूटर के। विंट सर्फ किसका था भाई? इंटरनेट का, ठीक है। तो बी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। डेनिस रिची किसका था भाई? कोई बताएगा तो कमेंट सेक्शन में आपको डेनिस रिची और मार्टिन कॉपर बताना है कि ये जो थे वो किसके फादर थे, किसके फाउंडर थे। तो सी और डी का आपको जो है कमेंट सेक्शन में आंसर देना है, ठीक है। एटीन क्वेश्चन देखो, dash is the process of verification, कि इसमें से कौन सी प्रोसेस है जो वेरिफिकेशन के लिए हम यूज़ करते हैं, ठीक है। असेस का, लॉगिन का, लॉग आउट का, ऑथेंटिकेशन का या नन ऑफ these का, ठीक है। तो कौन सी प्रोसेस को यूज़ करोगे भाई? ऑथेंटिकेशन को हम यूज़ करते हैं। ऑथेंटिकेशन क्या होता है कि एक तरीके का हमने उसको ऑथेंटिकेट किया है, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। नाइनटीन क्वेश्चन देखो, <coughs> sorry, identify the odd one from the following, मतलब इनमें से एक ओड वन आउट बताना है कि जो है डिफरेंट कौन सा है। सी डी डी वी डी किस लिए यूज़ की जाती हैं? सी डी क्या होती है? कॉम्पैक्ट डिस्क होती है। ये जो है वो किस लिए होती है? डेटा स्टोरेज के लिए हम यूज़ करते हैं। फ्लॉपी डिस्क भी जो है वो डेटा स्टोरेज के लिए आप यूज़ करवाते हो। एस डी डिस्क का भी आप यूज़ करते हो डेटा स्टोरेज के लिए, ठीक है। लेकिन बायोस क्या होते हैं? आपके बेसिक इनपुट आउटपुट ऑपरेशन होते हैं। ये आपका जो है एक स्टोरेज नहीं है, ये आपके इनपुट आउटपुट ऑपरेशन है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, USB is which type of storage device. जो यूएसबी है आपकी, यूनी यूएसबी की सबसे पहले आप मुझे जो यूएसबी की फुल फॉर्म है सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि यूएसबी जो है वो क्या स्टैंड्स करती है। यूएसबी की फुल फॉर्म आप सबको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। साथ में ये किस टाइप की स्टोरेज है भाई, प्राइमरी है, सेकेंडरी है, टर्सरी है, ऑल ऑफ the above है या नन ऑफ these है, ठीक है। तो यूएसबी जो है वो आपकी किस तरीके की टर्सरी है, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। इसी के साथ हमारे आज के दस क्वेश्चन होते हैं ख़त्म, और दस में से किसने कितने मार्क्स लिए हैं सारे बच्चे मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और आपकी कैसी प्रिपरेशन चल रही है, कैसा लग रहा है, कुछ कॉन्फिडेंस आया या नहीं आया, जो भी है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। तो I hope आपने आज की क्लास को एंजॉय किया है। एंजॉय किया है तो एक लाइक तो बनता है, कमेंट बनता है और शेयर बनता है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे ऐसे नई क्लास के साथ, तब तक के लिए बाय एंड thank you.